आरक्षण संबंधित फैसले के बाद सियासत भी शुरू हो गई है। प्रदेश कांग्रेस कमेटी के पूर्व अध्यक्ष और पूर्व केंद्रीय मंत्री अरुण यादव ने कहा है कि शिव शिवराज सरकार ने पिछड़े वर्ग के साथ धोखा दिया है। तो वहीं उदयपुर में कांग्रेस के नव संकल्प शिविर पर अरुण यादव ने कहा है कि कांग्रेस पूरे देश में भारत छोड़ो अभियान चलाएगी, जिसको लेकर अरुण यादव से बातचीत की हमारे संवाददाता दिनेश शुक्ल ने।
मध्य प्रदेश कांग्रेस कमेटी के पूर्व अध्यक्ष और पूर्व केंद्रीय मंत्री अरुण यादव हमारे साथ हैं। सर, जो नौ संकल्प शिविर था उसमें क्या संकल्प पारित हुए हैं और आप तो एक समिति में भी थे, क्या नया करने वाली है कांग्रेस?
देखिए, बहुत गहन विषयों पर वहाँ पर बात हुई है और गंभीरता से हमने इस देश को कैसे मजबूत करना है और इस देश में जो फासिस्टवादी ताकतें हैं जो इस देश को विभाजित करना चाहती हैं, जो फूट डालो राज करो की नीति पर चलना चाहती है, उनसे कैसे देश को बचाया जाए, उन तमाम बिंदुओं पर कांग्रेस पार्टी ने बात की। इंटरनल ऑर्गेनाइजेशन को कैसे मजबूत किया जाए, उस पर बहुत सारी बात हुई है।
एक और बिंदु निकल के आया कि सोनिया जी ने कहा कि अभी तक जो है पार्टी ने नेताओं को दिया है, कार्यकर्ताओं को दिया है, अब पार्टी नेताओं की जिम्मेदारी है कि वो पार्टी के लिए कुछ करें, तो क्या ऐसा करने वाले हैं अब पार्टी के नेता और कार्यकर्ता,
आप ये अरुण यादव उदाहरण आपके सबसे बड़ा उदाहरण है। पार्टी का कर्जा मेरे पे, मुझे सांसद बनाया, मुझे मंत्री बनाया, मुझे प्रदेश कांग्रेस कमेटी का अध्यक्ष बनाया, मेरे छोटे भाई को विधायक बनाया, उसको कृषि मंत्री बनाया, मेरे पिताजी को डिप्टी सीएम बनाया, उनको मंत्री बनाया, सात बार सांसद विधायक बनने का मौका दिया, तो ये कर्जा नहीं मुझ पे। ऐसे सैकड़ों हजारों कार्यकर्ता जिस पे जिस पर कांग्रेस पार्टी ने अपना, मेरे मुझ पे कर्जा है पार्टी का, अरुण यादव पे तो जरूर मुझसे जो बनेगा, जो बेस्ट पॉसिबल मैं कर सकता हूँ पार्टी को मजबूत करने के लिए, वो मैं काम में करूँगा।
कैसे उतारने वाले हैं? आज ओबीसी आरक्षण को लेके भी सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया कि 50% से अधिक आरक्षण नहीं होना चाहिए नगरीय निकाय चुनाव और त्रिस्तरीय में, तो इसको किस तरह कांग्रेस लेती है और क्या मानते हैं आप?
एक बार बड़ा धोखा फिर से जो आज आदेश आया है उससे स्पष्ट होता है कि पचास फीसदी से ज़्यादा आरक्षण नहीं दे सकते, जिसमें से एस टी से मिला के छत्तीस प्रतिशत हो गया, तो ओबीसी के हिस्से कितना आया? चौदह प्रतिशत आया। हम तो जानना चाहते हैं सत्ताईस फीसदी आरक्षण आप कैसे दोगे? ये फार्मूला जनता को, प्रदेश के पिछड़ों को बताइए आप।
यहाँ अरुण यादव जी का कहना है कि जो 27% आरक्षण का जो फार्मूला है वो सरकार कैसे देगी आरक्षण, और जो नव संकल्प शिविर में जो कांग्रेस के शिविर में जो पारित किए गए संकल्प हैं उनको लेकर भी वो बताते हैं और उनका साफ तौर पर कहना है कि पार्टी का कर्ज उतारने के लिए वो मैदान में उतरने वाले हैं। कैमरामैन प्रवीण के साथ I N H twenty four seven के लिए भोपाल से दिनेश शुक्ल।